And welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं laxmi organic इंडस्ट्रीज एलटीडी के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक बुलिशनेस आ गई है और बिल्कुल गाइस गलती मत करना कहीं आप बेच बे, अगर आपने बेच दिया होगा, जिन जिन लोगों ने laxmi organic को बेचा होगा वो काफ़ी पछता रहे होंगे। अभी तो ख़रीदने का समय है गाइस, अभी ख़रीदने का समय है, बेचने का समय नहीं है। और बिल्कुल सोया शेर जाग चुका है, बिल्कुल तगड़े रिटर्न देने के लिए तैयार है laxmi organic। और काफ़ी दिनों से हम इस पे वीडियो बना रहे हैं और जिन जिन लोगों ने वीडियो देखकर ख़रीदा होगा उनको तगड़ा प्रॉफिट यहाँ पर हो रहा होगा गाइस। बिल्कुल स्टॉक में तेज़ी का माहौल बन गया है और गिरावट जो इसमें चल रही थी, गिरावट जो चल रही थी बिल्कुल ख़त्म हो गई है। कई दिनों से मार्केट भी करेक्शन कर रहा था तो स्टॉक्स में भी गिरावट आ रही थी। कुछ लोगों को मैंने बोला था कि होल्ड रखो, होल्ड रखो, पर कईयों ने इसे बेच दिया था और जिन्होंने होल्ड रखा होगा तगड़ा पैसा उनका बना होगा। तो गाइस बिग ब्रेकआउट इसमें मिल चुका है laxmi organic इंडस्ट्रीज़ में और देखा जाए तो एक बुलिश मोमेंटम है और टारगेट काफ़ी इजी हम रखने वाले हैं और बिल्कुल आपको आसानी से समझे कुछ ऐसा एनालिसिस मैं करके बताने वाला हूँ। सो गाइस वीडियो को एंड तक देखना बिना स्किप किए और चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस बात कर रहे हैं laxmi organic इंडस्ट्रीज़ के बारे में और देखा जाए तो स्टॉक में बढ़त है, सत्रह रुपये पैंतीस पैसे तक स्टॉक बढ़ गया है। चार पॉइंट चौदह परसेंट की तेज़ी हमें इसमें देखने को मिल रही है। बिल्कुल अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिल रहा है। सो गाइस अब क्या, अब बात करेंगे हम चार्ट्स की। तो चार्ट पे पहले हम बात करेंगे फोर आवर टाइम फ्रेम पर। फोर आवर टाइम फ्रेम पर बात करेंगे, फिर देखेंगे ऊपर के लेवल्स क्या है। तो फोर आवर टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए देखा जाए तो एक फॉलिंग वेज जैसा पैटर्न बनता हुआ आपको नज़र आ जाएगा। तो एक फॉलिंग वेज जैसा पैटर्न यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइस। बिल्कुल यहाँ से स्टॉक आया था नीचे, यहीं से गया ऊपर, कुछ इस तरीके का पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है। तो ब्रेकआउट हमें मिल गया है इस लेवल पे, जूम करके बता देता हूँ। तो इस लेवल पे हमें एक प्रॉपर ब्रेकआउट मिल गया है। अब करना क्या है, अब करना है आपको बाय। इस लेवल पे आप बाय कर सकते हो। बिल्कुल यहाँ से एक बुलिश मोमेंटम आ सकता है स्टॉक में और रिट्रेस करके सीधा स्टॉक जाएगा ऊपर। तो टारगेट्स हमारे यहाँ पर ऊपर की ओर है। टारगेट्स यहाँ पर मैं नहीं समझाऊँगा इस लॉन्ग टर्म के हिसाब से, यहाँ पर शॉर्ट टर्म के हिसाब से तो 470 500 तक तो इजीली जाएगा ही जाएगा, बट लॉन्ग टर्म के हिसाब से टारगेट आपको बताऊंगा मैं इस लेवल में। तो यहाँ पर वन मंथ टाइम फ्रेम पर बात कर रहे हैं और देखा जाए तो स्टॉक ऊपर गया, इस लेवल पे सपोर्ट लिया, अब यहाँ से जाएगा सीधा ऊपर।
तो ऐसे पैटर्न्स जब भी बनते हैं तो कुछ इस तरीके का यहाँ पर मोमेंटम होता है, कुछ इस तरीके से स्टॉक ऊपर की ओर जाता है, सपोर्ट लेते हैं ऊपर जाता है, सपोर्ट लेता है फिर ऊपर जाता है, फिर सपोर्ट लेता है। तो वही मोमेंटम यहाँ पर देखने को आपको मिल रहा है, कुछ इस तरीके से स्टॉक ऊपर की ओर जा सकता है। तो यहाँ पर टारगेट तो क्लियरली 600-700 का आसपास का आप रख ही सकते हो। तो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स में पाँच दिन में क्या हुआ। बत्तीस रुपये पैसे पैसे का रिटर्न दिया है पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर और परसेंटेज में अगर देखा जाए आठ पॉइंट ज़ीरो आठ परसेंट की तेज़ी हमें देखने को मिल रही है। वही गाइस अगर देखा जाए एक महीने के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर छब्बीस रुपये सत्तर पैसे के आसपास स्टॉक बढ़ा है छः पॉइंट बावन परसेंट के हिसाब से। वही गाइस अगर देखा जाए तो यहाँ पर छः महीने के टाइम फ्रेम पर दो सौ तेरह रुपये पचासी पैसे तक स्टॉक में तेज़ी है छियानवे पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट के हिसाब से। वही गाइस अगर देखा जाए स्टॉक ओपन कहाँ हुआ था, फ्राइडे के दिन की हम बात कर लेते हैं शॉर्ट्स में, तो चार सौ बाईस रुपये पर स्टॉक ओपन हुआ था, चार सौ उनचालीस का स्टॉक ने हाई भी लगाया और लो लगाया चार सौ सत्रह रुपये का। मार्केट कैप तगड़ा है, ग्यारह पॉइंट चौपन हज़ार का मार्केट कैप है, चौपन हज़ार करोड़ के आसपास का। और देखा जाए तो स्टॉक में एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में ला के रखता है और पी रेशियो उनपचास पॉइंट पचास का है और डिविडेंड है ज़ीरो पॉइंट इलेवन परसेंट का। सो बढ़ते हैं आगे और फिफ्टी टू वीक्स का हाई और लो क्या कुछ है। हाई की बात करें तो बिल्कुल यहाँ पर छः सौ अट्ठाईस रुपये का हाई है और यही हमारा टारगेट रहने वाला है लॉन्ग टर्म के हिसाब से। और अब ये स्टॉक वहीं पे जाके रुकेगा रुकेगा। एक सौ तिरतालीस रुपये पच्चीस पैसे का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। वही गाइस बढ़ते हैं आगे, अब देखेंगे रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल क्या कुछ है। तो रेजिस्टेंस लेवल अगर देखा जाए तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर चार सौ चौवालीस रुपये सत्तावन पैसे का। और देखा जाए सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल चार सौ तिरपन रुपये तिहत्तर पैसे का दिख जाएगा। वही गाइस अगर बात करें यहाँ पर थर्ड रेजिस्टेंस लेवल की तो यहाँ पर चार सौ उनसठ रुपये बावन पैसे का है। अब बात कर लेते हैं गाइस यहाँ पर क्या कुछ सपोर्ट लेवल आपको देखने को मिल रहा है। तो फर्स्ट सपोर्ट लेवल है चार सौ इक्कीस रुपये बासठ पैसे का, सेकंड सपोर्ट लेवल है चार सात रुपये तिरासी पैसे का और जो थर्ड सपोर्ट लेवल है तीन सौ अट्ठानवे रुपये उनसठ पैसे का। अब बढ़ते हैं आगे प्राइस परफॉर्मेंस की ओर। तो प्राइस परफॉर्मेंस को अगर देखा जाए तो पहले हम बात करेंगे वन वीक के प्राइस परफॉर्मेंस का। तो वन वीक का प्राइस परफॉर्मेंस अगर देखा जाएगा इस तो यहाँ पर पॉजिटिव है, 4.42% पॉजिटिव है। यहाँ पर अगर देखा जाए माइनस में था, अब आ गया है पॉजिटिव। और देखा जाए अगर वन मंथ का तो 0.11% पॉजिटिव है और देखा जाए थ्री मंथ्स का तो यहाँ पर माइनस में दिख जाएगा।
minus eleven point sixty two percent. वही गाइस अगर देखें ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी तो ट्रेड वैल्यू की अगर बात करें तो 12 लाख के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और 5 लाख के समथिंग का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और देखा जाए एस्टरडे का 4 लाख के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और 2 लाख के समथिंग की है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन वीक का एवरेज भी है यहाँ पर 9 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 5 लाख के समथिंग की है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वन मंथ का अगर देखें तो 12 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 5 लाख के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल जाएंगी। सो अब बात करते हैं कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े, तो 100% बाइंग के आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं गाइस। बढ़ते हैं अब आगे रेवेन्यूज़ की ओर। रेवेन्यूज़ अगर देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर इससे अच्छे रेवेन्यूज़ किसी के नहीं बढ़े होंगे। यहाँ पर अगर देखो 2017 से 2021 तक काफ़ी तगड़े रेवेन्यू बढ़े हैं। 2017 की बात करूँ 1007 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू बढ़ा है। 2018 की बात करूँ एक हज़ार दो सौ उनसाठ करोड़ के आसपास, उनसत्तर करोड़ के आसपास का रेवेन्यू बढ़ा है। 2019 में एक हज़ार चार सौ अट्ठाईस करोड़ के आसपास, 2020 में एक हज़ार तीन सौ अट्ठावन करोड़ का रेवेन्यू और 2021 की बात करें तो 1606 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू यहाँ पर गेन हुआ है। साथ ही साथ बात करें नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट भी ईयर ऑन ईयर काफ़ी तगड़े बढ़े हैं। 2017 का ही नेट प्रॉफिट देख ले, सत्तर हज़ार है, सत्तर करोड़ है और 2018 का रेवेन्यू ये नेट प्रॉफिट छिहत्तर करोड़ है, 2019 का नेट प्रॉफिट सतहत्तर करोड़ है, 2020 का नेट प्रॉफिट है यहाँ पर अठहत्तर करोड़ और 2021 का नेट प्रॉफिट है यहाँ पर एक सौ बाईस करोड़। तो ईयर ऑन ईयर जो नेट प्रॉफिट बढ़ा है काफ़ी तगड़ा बढ़ा है। 122 करोड़ का नेट प्रॉफिट गेन करके रख दिया था 2021 में। तो सोच ही सकते हो गाइस कितनी, कितना स्टॉक बढ़ सकता है। बात करें होल्डिंग्स की, तो प्रमोटर्स की होल्डिंग अगर देखी जाए तो तगड़ी है 72.92% के आसपास की। एफआई की बात करें तो और डीआई की, तो एफआई आते हैं 0.87 की होल्डिंग परसेंट की होल्डिंग और 3.3% की होल्डिंग है डीआई की। और जो देखी जाए यहाँ पर पब्लिक होल्डिंग 22.91% के आसपास की दिख जाएगी। सो गाइस स्टॉक में दम है और बिल्कुल खरीदारी करने का मौका है, इस मौके को छोड़ना मत। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.